महाराष्ट्र की विधानसभा में चांदिवली की सीट के ऊपर सारी महाराष्ट्र के नहीं देश की नज़रें टिकी हुई है। Naseem Khan यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। पिछली बार बहुत कम वोटे से हारे थे। Naseem Khan अब uddhav thackeray के साथ है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यहाँ रैली करके गए, uddhav thackeray की रैली होने वाली है। क्या मुद्दे रहेंगे? और महाराष्ट्र में आज चिमूर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि महावि-, महाविकास आघाड़ी ये भ्रष्टाचार में पीएचडी कर चुकी है। अगर congress की सरकार आती है तो आरक्षण निकल जाएगा, एक है तो सेफ है, बटेंगे तो कटेंगे, ये सारे नारे लग रहे हैं। Naseem Khan माजी पूर्व मंत्री भी रहे और ऐसे में वो काम भी कर चुके हैं। नसीम भाई, वो चुनौती भरा है महायुति और महाविकास आघाड़ी को।
कोई चुनौती
लोकसभा तो ठीक है जीत गए, लेकिन इस बार लाडली बहन है, पीएम आके गए।
देखिए, पीएम तो हमेशा आते जाते रहते हैं। लोकसभा के चुनाव में भी पीएम, आ, हर लोकसभा क्षेत्र में गए थे। उनकी पूरी टीम पूरे देश में लगी थी और उस समय भी लव जिहाद, वोट जिहाद, लैंड जिहाद की बातें की गई थी। लेकिन महाराष्ट्र की जनता ने सारी बातों को रिजेक्ट करके महाविकास आघाड़ी के सभी सांसदों को जिताया। महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी एक नंबर पर आई। और आज जिस तरह से महायुति की भ्रष्ट सरकार मुंबई और महाराष्ट्र को लूटने का काम कर रही है, पूरे महाराष्ट्र में कायदा और सुव्यवस्था चरमरा गया है, बेरोजगारी बढ़ी है, महिलाओं पर अत्याचार बढ़ा है, जगह-जगह पे छोटी-छोटी बच्चियों पे बलात्कार और हत्याएं की गई हैं। अ, क-, पूरा महाराष्ट्र का जो सिस्टम है, जो कल्चर है, वो पूरी तरह से खोखला कर दिया है पिछले ढाई साल में शिंदे जी की सरकार ने। महा, अ, विकास आघाड़ी और महाराष्ट्र की जनता मिलकर ये चुनाव लड़ रहे हैं और ये चुनाव हम जीतेंगे।
बटेंगे तो कटेंगे ऐसे पोस्टर भी लगे हैं। योगी आदित्यनाथ महाराष्ट्र में महारा-, आकर चुनाव प्रचार भी कर रहे हैं, तो इसका असर जो है मुस्लिम समाज के वोटों के विरोध में सारे लोग इकट्ठा हो जाएंगे।
देखिए, ये महाराष्ट्र का कल्चर और महाराष्ट्र की सो-, जनता की सोच महाराष्ट्र के महापुरुषों के दिए हुए जो विचार हैं उस पे है। महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी महाराज की विचारधारा पे चलने वाला है। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, शाहू फुले जी की विचारधारा को मानता है और उस पर चलता है। कटोगे की बटोगे तो कटोगे, हिंदुस्तान पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान, शमशान कब्रिस्तान, ये मुद्दा महाराष्ट्र की जनता के सामने बिल्कुल कोई मायने नहीं रखता है। महाराष्ट्र की जनता विकास चाहती है, महाराष्ट्र के नौ-, नौजवान रोजगार चाहते हैं, महाराष्ट्र की हमारी माँ और बहनें आत्मसम्मान चाहती हैं, सुरक्षा चाहती हैं। मुंबई जो हमारे देश की आर्थिक राजधानी है, उसको पूरी तरह से एक तरह से ख़त्म करने का काम महायुति की सरकार ने ढाई साल में किया है। पंद्रह से बीस बड़ी-बड़ी कंपनियों को गुजरात शिफ्ट किया है।
महाराष्ट्र के युवकों का जो रोजगार का हक है, जो नौकरी का अधिकार था, उसको छीनने का काम किया है। नौजवान गुस्से में है, महिलाएं गुस्से में है, महाराष्ट्र की जनता गुस्से में है, महाराष्ट्र का किसान गुस्से में है और वो इंतजार कर रहा है कि 20 तारीख कब आए और हम जाकर मशीन पर महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवारों को जिताने के लिए बटन दबाएं और 23 तारीख को सरकार बदलें और महाविकास आघाड़ी की सरकार लाएं।
आप आपके प्रचार में यानी महाविकास आघाड़ी के नेताओं के प्रचार में, जैसे शरद पवार हो, uddhav thackeray हो, इनके प्रचार में गुजरात को रोजगार गया, सब कंपनियां गई, लेकिन बीजेपी के नेता एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस ये कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, फेक नैरेटिव है। जैसे लोकसभा में फे-, फेक नैरेटिव बनाया था, वैसे ही रोजगार के बारे में या, अ, उद्योग के बारे में बनाया गया।
आप मुझे बताइए ना, डायमंड मार्केट गई कि नहीं गई, फॉक्सकॉन कंपनी गई कि नहीं गई, बहुत सारी कंपनियां हैं, लिस्ट हैं, क्यों भेजा गया? मुंबई देश की हमारी आर्थिक राजधानी है। मुंबई में महाराष्ट्र का विदर्भा का नौजवान, मराठवाड़ा का नौजवान, पश्चिम महाराष्ट्र का नौजवान, कोकण का नौजवान, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, पूरे देश का नौजवान मुंबई में आता है, एक सपना लेके आता है ताकि हमें वहाँ रोजी रोजगार मिलेगी, नौकरी मिलेगी, माँ बाप की सेवा करने का अवसर मिलेगा। लेकिन इन लोगों ने ढाई साल के अंदर मुंबई को बेचने का काम किया है, गुजरात के हाथ गिरवी रखने का काम किया है। गुजरात हमारे देश का एक अंग है, गुजरात से हमें भी मोहब्बत है, प्यार है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि महाराष्ट्र के नौजवानों का रोजगार, मुंबई के नौजवानों का रोजगार छीनकर आप किसी और को दें। ये जन, ये चीज़ ना हम बर्दाश्त करेंगे, ना मुंबई और महाराष्ट्र का नौजवान और महाराष्ट्र की जनता बर्दाश्त करेगी।
एक है तो सेफ है, थोड़ा मुश्किल भरा लगता है, बीजेपी प्रचार कर रही है, पीएम मोदी बात कर रहे हैं।
मोदी जी को, मोदी जी अगर ये बात कहते हैं, मन से कहते हैं कि एक है तो सेफ है, तो हम उसका स्वागत करेंगे, क्योंकि तो congress की लाइन रही है। सन सैंतालीस के पहले congress ने यही तो नारा दिया था, यूनिटी का, एकता का। और आज अगर द-, देश के प्रधानमंत्री यूनिटी की बात करते हैं, एकता की बात करते हैं, एक है तो सेफ की बात करते हैं, वो किस संदर्भ में कहते हैं ये उनको पता होगा, लेकिन हम उसको इस संदर्भ में लेते हैं कि देश की एकता, अखंडता, यूनिटी, एकता जो congress की सोच रही है, बाबा साहेब अंबेडकर जी ने जो दिया हुआ संविधान, लोकतंत्र, उसका जो एक अंग है, उसको हम मजबूत करना चाहते हैं। हमारे, हमारा साथ उसका है।
मुस्लिम के बारे में और संविधान के बारे में एक फेक नैरेटिव बनाया गया, ये सीधा-सीधा आरोप है, महाविकास आघाड़ी के नेताओं ने बनाया था।
ये तो आरोप, देखिए, भारतीय जनता पार्टी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे झूठ परोसने का काम करती है। हर चुनाव में 2014 ले लीजिए, 2014 में झूठ किसने बोला, 15 लाख लाएंगे, महंगाई खत्म करेंगे, दो, दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे। ये झूठ नैरेटिव किसने पैदा किया था और ये झूठ नैरेटिव फिक्स करके वोट किसने लिया था? 2019 में हिंदुस्तान पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान, शमशान कब्रिस्तान किसने चलाया था?
तो ये नेरेटिव और झूठ बोलने का पूरा का पूरा आ, काम देश की भारतीय जनता पार्टी के पास है और वही ये करते रहती है। लेकिन अब महाराष्ट्र और देश की जनता ये सारी चीज़ों को समझ चुकी है और इनकी इन सारी बातों को रिजेक्ट करते जा रही है। इसलिए 400 पार का नारा देने वाली भारतीय जनता पार्टी को 250 के नीचे आना पड़ा और दो बैसाखियों पे दिल्ली में सरकार बनानी पड़ी। ये देश की जनता ने दिखा दिया है।
आपके चुनाव क्षेत्र की अगर बात करें तो लास्ट पिछली बार आप शिवसेना के विरोध में लड़े थे, यानी uddhav thackeray के विरोध में लड़े थे, अब uddhav thackeray आपके साथ में है, तो मराठी वोटों में कंफ्यूजन है?
नो कंफ्यूजन।
हिंदुत्व छोड़ दिया कहते हैं, एकनाथ शिंदे की पार्टी कहते हैं कि uddhav thackeray ने हिंदुत्व छोड़ दिया है।
देखिए, अब भारतीय जनता पार्टी को तो सवेरे से शाम तक झूठ की जो मशीन उनके पास है उसी का बटन दबाते रहना है, लेकिन सच्चाई जो है, देखिए, हम लोग महाविकास अघाड़ी बनाकर चुनाव लड़ रहे हैं। हर पार्टी की अपनी अपनी एक विचारधारा है, अपनी अपनी आइडियोलॉजी है। uddhav thackeray जी ने साफ कहा है कि मेरा हिंदुत्व है, लेकिन मेरा हिंदुत्व बंधुत्व का हिंदुत्व है, मेरा हिंदुत्व विकास का हिंदुत्व है। तो उस हिंदुत्व का सभी ने स्वागत करना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी का हिंदुत्व जो हिंदुओं को परेशान करता है, हिंदुओं का नुकसान करता है, हिंदुओं को कमजोर करता है और पोलराइजेशन करके इस तरह की भाषा का उपयोग करके देश को कमजोर करने का जो काम करता है वो सही हिंदुत्व हो ही नहीं सकता।
आपके चुनाव क्षेत्र की अगर बात करें तो दिलीप लांडे कहते हैं 25 साल में जितना विकास नहीं हुआ है उतना विकास मैंने 5 साल में।
बिल्कुल उन्होंने किया है। जो 25 साल में विकास, आ, हमने विकास किया था, 5 साल में उन्होंने भ्रष्टाचार किया है। 25 साल में हमने यहाँ पर विकास, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लगाए, महाराष्ट्र की पहली मेट्रो रेल लाई, घाटकोपर अंधेरी लिंक रोड हमने बनाया, जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड हमने बनाया, गणेश विसर्जन हमने बनाया।
मैं रोकता हूँ, मेट्रो तो पूरी महायुति की सरकार कहती है मेट्रो हमने बनाई है, अटल सेतु बनाया, इंफ्रा हमने बढ़ाया।
आपको याद होगा, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, 99 से 2014 तक हमारी सरकार महाराष्ट्र में थी। 2002 में स्वर्गीय हमारे उस समय के जो, अ, मुख्यमंत्री थे विलासराव देशमुख जी ने मुंबई का चेहरा मोहरा बदलने के लिए एक एम यू आई पी योजना बनाई थी, जिसमें 10 मेट्रो मुंबई में मेट्रो 1 2 3 4 5 6 से लेके 10 तक बनाने का फैसला किया था। उसकी शुरुआत हम लोगों ने की थी 2000, पहली मेट्रो 1 हम लोगों ने 2004 में शुरू की और उसको पूरा किया 2014 में, उसका उद्घाटन हम लोगों ने किया। मेट्रो 3 सीप से चर्चगेट, उसका भूमि पूजन 2014 में मरोल में हम लोगों ने किया। 2014 में सरकार बदल जाने के बाद उद्घाटन उन्होंने किया, प्रोजेक्ट हमारा था। न्हावा शेवा प्रकल्प जो आज अटल सेतु के नाम से जाना जाता है, वो प्रकल्प हमारा रोड मैप था, हमने बनाया था, केंद्र सरकार ने हमारी प्रस्ताव को मंजूरी दी थी।
Freeway, eastern freeway corridor हमने बनाया, सी लिंक हमने बनाया, जितनी बड़ी बड़ी आपको ब्रिजेस, फ्लाईओवर ब्रिजेस आपको दिखते हैं वो हमने बनाया। ये तो, ये इन्होंने तो भ्रष्टाचार किया है विकास के नाम पर। टक्के की, टक्केवारी की सरकार है महाराष्ट्र में ढाई साल से। आम आदमी कह रहा है, आम जनता कह रही है, कॉन्ट्रैक्टर कह रहे हैं, व्यापारी कह रहे हैं, बिजनेसमैन कह रहे हैं, ये मैं नहीं कर रहा हूँ, दुनिया भर की रिपोर्ट आई है, सब पे आरोप लगा हुआ है। तो ये सरकार पूरे आरोपों के घेरे में है। इस सरकार में फिर कहना चाहता हूँ, इस सरकार ने, शिंदे जी की सरकार ने महाराष्ट्र को लूटने का काम किया है।
चांदिवली में अगर बात करें चांदिवली की तो आ, आपका क्या विजन है चांदिवली के बारे में? एयरपोर्ट बगल में है, यहाँ मेट्रो रेल बन रही है।
देखिए, हमारा विज़न विकास का रहा है। मैं हमेशा कहता हूँ कि मेरी राजनीति आज के जो जिस तरह की राजनीति हो रही है, मैं वो राजनीति नहीं करना चाहता। हमारी विचारधारा, हमारा काम करने का तरीका, हमारी राजनीति है एरिया का विकास करना, शहर का विकास करना, राज्य का विकास करना। हमारी राजनीति है अगर किसी पर अन्याय हो रहा है तो उस अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़के उसको न्याय दिलाना। हमारी राजनीति है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एकता जो है, हमारे देश का जो ढांचा है उसका ताना बाना मजबूत हो, उसके लिए काम करना, वो राजनीति में हम लोग विश्वास करते हैं। कुकर घोटाला, हमारे यहाँ पे कुकर घोटाला करने वाले लोग वहाँ हैं, साड़ी घोटाला करने वाले लोग वहाँ हैं, लैंड घोटाला करने वाले लोग वहाँ हैं, शौचालय बनाकर भाड़े पे चलाने वाले लोग वहाँ हैं, जो विकास के लिए निधि आती है वो कागज़ पर काम कर कर भ्रष्टाचार करने वाले वहाँ हैं। तो वो पाँच साल में उन्होंने किया जो पच्चीस साल में यहाँ नहीं हुआ है। इसलिए चांदिवली की जनता बीस तारीख का इंतजार कर रही है। जिस तरह से कायदा सुव्यवस्था, भ्रष्टाचार, आतंक का माहौल और ड्रग्स पेडलर की भरमार, नशाखोरी की बढ़ती हुई, बढ़, नशाखोरी का बढ़ता हुआ चलन, माहौल, ये सारी चीज़ इन्होंने पाँच साल में किया है। उसको बंद करके फिर से नशा मुक्त चांदिवली मुझे बनाना है। विकास और बुनियादी सहूलत का जो काम रुका है उसको मुझे आगे ले जाना है और इस शहर के अंदर चांदिवली एक अच्छे माहौल में चांदिवली की जनता रहे, चाहे हाई राइज की बिल्डिंग वाले हों, चाहे माड़ा और इशारे में रहने वाले लोग हों या चौल और झोपड़पट्टियों में रहने वाले लोग हों, उनको न्याय दिलाना, उनका विकास करना, ये Naseem Khan की राजनीति आने वाली पाँच साल।
लाडली बहन योजना जो है तो वो हमारा टर्निंग पॉइंट है, ऐसे नेताओं कहते हैं कि अभी हम लोग जीत गए।
आप मुझे बताइए, लाडली बहन योजना ढाई साल से शिंदे जी की सरकार महाराष्ट्र में है। अगर इनको बहनों की, लाडली बहनों की इतनी ही इच्छा, मोहब्बत थी, प्यार था, और अगर महिला सशक्तिकरण इतना ही इनको याद आ गया था तो इन्होंने ढाई साल पहले क्यों नहीं शुरू की? अच्छा चलिए, ढाई साल नहीं पहले की, दो साल पहले कर देते, डेढ़ साल पहले कर देते, एक साल पहले कर देते। जब छः महीना पहले लोकसभा में इनकी जमानत जब्त हो गई, तब इनके पैर के नीचे से ज़मीन खिसकी। तब इनको लगा कि चलो एक पंद्रह सौ रुपया दे के वोट लिया जाए। लेकिन हमारी मुंबई और महाराष्ट्र की माँ और बहनें स्वाभिमानी हैं, पंद्रह सौ रुपया लेके अपने वोट को बेचेंगी नहीं। ऐसे लोगों के मुंह पर तमाचा लगाने का काम बीस तारीख को महाराष्ट्र की बहनें करेंगी। और वो भी एक इंस्टॉलमेंट देने के बाद रक्षाबंधन में दूसरा इंस्टॉलमेंट जब देने का टाइम आया तो अपने ही चुनाव आयोग के अधिकारियों से कहकर अपनी ही योजना को रोक लगा दी। ये किसने किया है? ये सरकार ने किया है।
एक आखिरी सवाल, आपके congress कार्यालय में एकनाथ शिंदे आए थे, ये क्या, क्या मसला हुआ?
नहीं, कल हमारा जो मध्यवर्ती कार्यालय है 90 फीट पर, वहाँ पर उसी के बगल में कहीं मुख्यमंत्री जी की सभा थी। सभा करके वो जा रहे थे और उस कार्यालय के बाहर कुछ शिवसेना के कार्यकर्ता खड़े थे। उन्होंने गद्दार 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 का नारा लगाया। शायद मुख्यमंत्री जी ने सुन लिया, वो तैश में आ गए, उन्होंने गाड़ी रोक दिया, वो उतर के चुनाव कार्यालय के अंदर घुस गए। वहाँ पे साईनाथ कटके के नाम से हमारे जो उस विभाग के शाखा प्रमुख हैं वहाँ बैठे थे, उनके साथ कुछ उन्होंने आर्गूमेंट किया, बहसबाजी की। सो इस तरह की घटनाएं हुई। मैं उस मुद्दे को का राजनीतिकरण नहीं करना चाहता, मैं राजनीति नहीं उसको, उसको उस पर राजनीति नहीं करना चाहता। लेकिन एक बात जरूर कहना चाहता हूँ, महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री की एक गरिमा होती है, क्योंकि ये यशवंतराव चौहान जैसे हमारे मुख्यमंत्री रहे हुए लोग हैं, विलासराव देशमुख जैसे, शंकरराव चौहान जैसे, सुधाकर राव नाइक जैसे बहुत सारे बड़े-बड़े मुख्यमंत्रियों ने इस राज्य का मुख्यमंत्री के पद को निभाया, अंतुले साहब जैसे लोग। तो शिंदे जी को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के पद की गरिमा का ख्याल रखना चाहिए, इतना ही मैं कहना चाहता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया। Naseem Khan चांदिवली से चुनाव लड़ रहे हैं और सारी महाराष्ट्र की नजरें इस चुनाव क्षेत्र पर लगी हुई है। वीडियो जर्नलिस्ट कामेश के साथ विलास अटोले, न्यूज़ नेशन मुंबई।